हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और खूब मन लगा पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आपकी ज़िंदगी में सुख हो या दुख हो, आप अपनी ज़िंदगी से खुश हो या ना खुश हो, आपकी ज़िंदगी में ढेरों खुशियाँ हो या ढेरों गम हो, जो भी हो, जीना तो पड़ेगा। सच्चाई तो यही है कि आपको जीना पड़ेगा हर हाल में, अपने इन्हीं परिस्थितियों के साथ जीना पड़ेगा। अब अगर जीना ही पड़ेगा, हमें ये मालूम ही हो गया है, तो क्यों ना अच्छे से जिया जाए। और अच्छे से जीने के लिए क्या करना पड़ेगा, बस वही बात है कि ये तो हमारे हाथ में है। अपनी ज़िंदगी को बनाना, अपनी ज़िंदगी को बिगाड़ना अपने हाथ में है। मेरी वीडियो जो भी लोग देख रहे हैं, अभी हो सकता है कुछ नए लोग देख रहे होंगे या मेरे पुराने व्यूअर्स वो देख रहे होंगे। मैं इतना विश्वास आप लोगों को दिलाना चाहती हूँ, हमेशा मैं बोलती हूँ, आप अपनी ज़िंदगी अपने हाथों स्वयं बदल सकते हैं, हंड्रेड परसेंट बदल सकते हैं। अब आपकी ज़िंदगी में कितने बड़े से बड़े दुख हो, पहाड़, दुखों का पहाड़ टूटा हो, मैं कह रही हूँ कोई नहीं आपके आगे पीछे, पूरा परिवार अगेंस्ट है, समाज अगेंस्ट है, जो भी है, लेकिन आप ही एक ऐसे इंसान हैं जो अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। और हंड्रेड परसेंट मैं बात कर रही हूँ कि जिस दिन आपको समझ में आ गया ना कि चीज़ों को हैंडल कैसे करना है, अपनी ज़िंदगी को अपनी मुट्ठी में कैसे करना है, उसी दिन तो आप सफल हो गए। बस जब तक वो ट्रिक पता नहीं चलती है तब तक हम परेशान रहते हैं। तो चलिए अभी आगे और भी बात करेंगे इन सब पे, लेकिन पहले तो थोड़ी सी पढ़ाई की बात करें कि जैसे आप लोगों के एक बहुत ही कॉमन सा कहते हैं कि क्वेश्चन हमेशा सबका रहता है, और ये दिक्कत आती थी, मेरे साथ भी आती थी, मेरे भी दिमाग में रहता था उस समय कि जैसे मान लीजिए तीन चार किताबें हैं, भाई जाहिर सी बात है तीन चार भाग है अगर किसी विषय में तो उसकी किताबें भी होंगी उतनी ही, तो क्या करें जब रिवीजन करते हैं तो एक किताब पूरी खत्म करें तब दूसरी उठाएँ या साथ में लेके चलें। तो हमेशा मैं आप लोगों को पहले बताई हूँ, लेकिन फिर जान लीजिए ये चीज़ कि ऐसे अगर करेंगे कि एक को अगर पूरा खत्म किए तो दूसरी उठाएंगे तो, तो आप पीछे हो जाएंगे। और मान लीजिए आप कहीं टेस्ट अटेम्प्ट करते हैं, कहीं भी टेस्ट तो देना बहुत ज़रूरी है, आप जान लीजिए कहीं भी आप ज्वाइन करिए टेस्ट, ठीक है, तो अगर आप कहीं टेस्ट देते हैं उसमें चीज़ें मिक्स मिक्स करके पूछते हैं, है ना, तो आपकी चीज़ें छूट जाएंगी। अब इसे अब उसको मान लीजिए <clears throat> कई भाग है, छः सात भाग है, किसी छः सात किताबें हैं, जैसे इक्वली मान लीजिए आपको पढ़ना है, मान लीजिए आप जैसे टीजीटी पीजीटी की मैं बात नहीं कर रही हूँ, अगर आप किसी और भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उसमें बहुत सारी किताबें हैं, इक्वल हैं सारी चीजें, इसकी मैं बात कर रही हूँ। तो आप क्या करेंगे, अब एक ही दिन में सारी चीजों को छह चीज पांचों चीज एक दिन में पढ़ना पॉसिबल नहीं है तैयारी के हिसाब से। और हमें बस एक फॉर्मेलिटी तो करनी नहीं है, जो भी चीज पढ़े हम अच्छे से हमारे दिमाग में बैठे, हम क्वेश्चन कर पाए, ऐसा होना चाहिए। तो फिर एक दिन में बांटिए उसको, एक दिन में ये तीन तीन चीजें पढ़ेंगे, अगले दिन में ये तीन चार चीजें पढ़ेंगे, इस तरह से बांटिए। या और भी है तो एक दिन में ये दो तीन चीजें पढ़ेंगे, अगले दिन में ऐसे पढ़ेंगे। तो उन्हीं में से मतलब अल्टरनेट कर करके सबको साथ में लेके चलिए, ठीक है। जहां आपको ये लगता है कि ज्यादा पढ़ना है, ज्यादा चीजें हैं, तो उसको रोज रेगुलर प्रैक्टिस करिए। और मैं एक चीज बताऊं, जैसे कुछ लोग मैथ्स के लिए पूछते हैं, मैथ्स के लिए कि कैसे करें क्या करें, मैं ये कह रही हूँ कोई भी विषय हो अभ्यास बहुत ही जरूरी है।
अब ये मत सोचिए जैसे मैथ्स हम लोग के दिमाग में बचपन से बैठा हुआ है, अरे गणित है गणित है, उसको बिना बहुत कठिन अभ्यास करना है, रोज लगाओ रोज लगाओ, हर जगह मतलब मार मार के सब लोग सवाल लगवाते थे हमसे बचपन में, ठीक है। गणित है, आ, मानती हूँ कि कठिन विषय है और करना चाहिए, अभ्यास करना चाहिए, लेकिन हमारे हिंदी भी या इंग्लिश कहें या संस्कृत कहें या कोई भी कला ले लीजिए या कोई भी विषय ले लीजिए, वो इतना आसान थोड़ी ना है कि आप एक बार पढ़ लिए हो गया। आपको उसी लेवल से, जैसे आप मैथ्स के लिए इतना, इतना दिमाग से डर बैठाए रहते थे कि पढ़ना है पढ़ना है, वैसे ही इन विषयों के लिए भी आपको होना चाहिए अभ्यास करना। विश्वास मानिए, अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है, जैसे मेरे पास आप लोगों के कमेंट है, कुछ नहीं समझ में आता है क्या करे कैसे करे, क्योंकि इतने ज्यादा आप अंदर से परेशान है, कोई डिसीजन पे आ ही नहीं पाते, इतना कॉन्फिडेंस लूज हो गया आपका, डिमोटिवेट हो गया। मेरी बात मानिए, कुछ मत करिए, सिलेबस आपके पास होना चाहिए, आप जो भी तैयारी करें सिलेबस उठाइए और एकदम से बस अभ्यास पे तुल जाइए। कितनी बार रिवीजन करें, मेरे पास ये भी आता है क्वेश्चन, एग्जाम तक कितनी बार रिवीजन करें, अरे कोई सीमा नहीं है उसकी, करते रहिए करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पीछे से रिवीजन करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पीछे से करते रहिए। सबको मैंने बताया ना कि अगर कई पार्ट में चीजें हैं, कई किताबें हैं, तो उनको साथ में लेके चलते रहिए। जहां पे आप अपना कॉमन सेंस लगाइएगा, थोड़ा सा बैठ के सोचिएगा कि जहां पे ज्यादा पढ़ना है उसको रेगुलर हम पढ़ेंगे, उसको ज्यादा रोज पढ़ेंगे, जहां पे कम चीजें हैं तो उसको स्किप कर करके भी एक, एक दो दो दिन का करके पढ़ सकते हैं। तो ये चीजें हैं। लेकिन अभ्यास, आप कुछ नहीं, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिए कि आपको याद नहीं होती है, कैसे करेंगे, अभी तो मुझे कुछ आता ही नहीं है, एग्जाम सिर पे है। अभ्यास करना शुरू करिए। देखिए दिमाग का एक खेल है, है ना, वो कैसे काम करता है, आप थोड़ा सा अगर आपको लगता होगा कि दीदी तो ऐसे ही बताती हैं, तो आप गूगल पर सर्च भी करिएगा दिमाग वर्क कैसे करता है, ठीक है, आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे वीडियोस भी मिल जाएंगे यूट्यूब पे। देखिए मैंने ये सब नहीं देखा था कि दिमाग कैसे वर्क करता है, कैसे क्या करता है, तो मैं आप लोगों को आपकी तसल्ली के लिए बता रही हूँ। मैंने अपने दिमाग को खुद पढ़ा, खुद जाना कि मैं क्या हूँ, कैसे हूँ। भैया इतना चोट खा खा के दिमाग, दिल और पूरे शरीर जो भी कहिए, मतलब इतना चोट खा खा के वो ना एक समझदारी आ गई कि अब ऐसे नहीं तो ऐसे काम बनेगा। ये हो आप लोग के अंदर भी है, क्योंकि आप लोग ना अपने विषय में कभी बैठ के सोचते नहीं है। मैंने सोचा, मैं घंटों अपने आप को समय देती गई, जब कुछ नहीं हुआ तो मैं मंदिर में जाके घंटों बैठती थी, रोती थी। सो, तो जब मैं कहीं भी अकेले बैठती थी तो सोचती थी अपने बारे में, तो मैं चीजों को जान पाई। दिमाग के सामने जो चीज जितनी बार आएगी वो चीज वो और ज्यादा बढ़ाता है। इसीलिए कहा जाता है कि अच्छी सोच रखिए। जैसे आप अपनी प्रॉब्लम को बार बार सोचेंगे ना तो दिमाग उस चीज को बढ़ाएगा, ठीक है, आपकी प्रॉब्लम और बढ़ा देगा, वो आपको और टेंशन देगा। अगर बार बार टेंशन वाली बात सोचेंगे तो आपका टेंशन बढ़ने वाला है। दिमाग का यही खेल है, जो चीज उसके सामने लाएंगे वो चीज बढ़ेगी, बस ये आप जान लीजिए। तो अगर आप दिमाग के सामने पढ़ाई लेके आएंगे, हमेशा अपने टॉपिक के पे उलझे रहेंगे, चीजों को सामने रखेंगे, तो वो दिमाग उसको बढ़ाएगा, आपके सोचने समझने की शक्ति को बढ़ाएगा। आप एक ही बार में, जैसे अभी क्या होगा कि आप कई बार पढ़ेंगे तब दिमाग में बैठेगा, एक टाइम ऐसा आएगा कि दिमाग इतना आपका अंडरस्टैंडिंग और आपके दिमाग से इतनी ज्यादा हो जाएगी कि एक ही बार पढ़ते ही आपको तुरंत समझ में आ जाएगी चीजें।
और बस उसको रिवीजन करना रहेगा, ठीक है। और रिवीजन में भी टाइम मिलेगा, हर चीज आसान हो जाएगा। बस दिमाग के सामने जितनी बार चीजों को लेके आएंगे, दिमाग उस चीज को और बढ़ाता है, याद रखिएगा। अब सोच समझ के अपने दिमाग में चीजों को लेके आइए। अगर टेंशन वाली बात लेके आएंगे, टेंशन बढ़ाएगा। हमेशा कहेंगे प्रॉब्लम है, मेरे जीवन में प्रॉब्लम है, मैं मैं बेवकूफ हूँ, मुझे याद नहीं होता। अगर दिमाग को गलत सूचना देंगे वो उस चीज को बढ़ाएगा। अच्छी सूचना देंगे, अगर भले ही आपको नहीं याद होता है, आप मानिए, मैं मानती हूँ कि चलिए आपको नहीं याद होता है, लेकिन कहिए कि मैं मैं सब कुछ कर सकती हूँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। ऐसा क्या है जो उसे वो इंसान कर लिया तो मैं नहीं कर सकता? अरे मुझे कोई जानता नहीं है, मैं तो इतना ज्यादा अच्छा कर सकता हूँ कि दुनिया में कोई नहीं कर सकता है। मतलब एक से एक एग्जाम्पल अपने लिए सेट करिए, अपने आप को बोलिए, खुद बोलिए, दिमाग में डालिए। मेरा दिमाग तो इतना अच्छा है कि अभी मैं पढ़ूंगा, मैं तो पढ़ता ही नहीं हूँ। ये मानिए कि अरे मैं पढ़ा ही कहाँ मन से, अभी मैं पढ़ूं, देखो दुनिया इधर की उधर मैं कर दूंगा। वही चीज है कि दिमाग में ऐसा करना शुरू करिए, आपका हंड्रेड परसेंट विश्वास मानिए कि आप जो भी लोग मेरे वीडियोस देख रहे हैं अपनी जिंदगी को बदल सकते हैं। देखिए आप, आपका जन्म, आपका जन्म जो है कैसी भी फैमिली में हुआ हो, मैटर नहीं रखता। आपके माँ बाप की जैसी हैसियत थी, उन्होंने आपको पाला पोसा बड़ा किया, अभी तक गरीबी में रखा, अमीरी में रखा, जैसे भी रखा, मिडिल फैमिली में रखा। जवानी भी आपकी जो है वो चली गई ऐसे तैसे, क्योंकि ना आप सक्षम थे अपने आप को अच्छा करने के लिए, ना माँ बाप थे। लेकिन अब इसके बाद आपकी जवानी जो अभी चल रही है, अभी ये जो काम करने की उम्र चल रही है, अगर ये इसी तरह से कट गई, मतलब जैसा माँ बाप किए थे या जो भी अभाव था उसी अभाव में अभी तक चला आ रहा है और आगे भी चलेगा, तो हंड्रेड परसेंट गलती आपकी है, क्योंकि आपने अपने सिचुएशन को बदलने की कोशिश नहीं की। अच्छा, बहुत सारे लोग मुझसे कहते हैं कि इतनी एनर्जेटिक बातें कैसे दीदी, समय परिस्थितियां बना देती हैं। आप लोग बहुत ही अच्छे हैं, आप लोग मेरे अपने हैं, क्योंकि आप लोग कभी भी ऐसे क्वेश्चन मुझसे नहीं करते हैं जो आप जानते हैं कि दीदी अभी नहीं देना चाहती है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो बार बार एक ही चीज पूछते हैं, लेकिन आप लोग इतने अच्छे हैं कि मैं क्या बताऊं कि इसीलिए मतलब देखिए आज मैं, मेरा व्रत है, आप लोगों का भी अष्टमी है, व्रत होगा, तो ऐसा होता है ना कि थोड़ा सा समय नहीं मिल पाता है या और भी काम के लिए। कभी कभी ऐसा होता है कि शरीर साथ नहीं देता है, बहुत थकान लगती है, रहने दो, चलो जाने दो, आराम करने का मन है, नहीं कहीं सो जाएंगे। लेकिन एक जो आप लोग से लगाव है ना कि लोग मेरी वीडियोस का वेट करते हैं और मेरे इतने पाँच दस मिनट के वीडियो से लोग घंटों अगर पढ़ते हैं और उनका दिन बन जाता है, तो फिर मेरे लिए इससे अच्छी कोई बात नहीं होगी। तो फिर मैं इसीलिए मजबूर हो जाती हूँ कि मैं आप लोगों के सामने आऊँ, अपने वीडियोस में पोस्ट करूँ, और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं आप लोगों के सामने ऐसी बातें करके ना मेरे जो नींद आती है या कुछ हट जाता है, मैं भी एनर्जेटिक फील करती हूँ कि नहीं मैं दुनिया को राय दे रही हूँ, तो अगर मैं ऐसा करूंगी तो क्या एग्जाम्पल सेट होगा। तो बहुत सारी, मेरा बेटा ना यहीं पे बैठ के पढ़ता है, इस रूम में यहीं पे उसका Study अब दिखाऊंगी मैं एक दिन, तो यहीं पे बैठ के पढ़ता है वो, तो वो सुनता है, बहुत प्रभाव पड़ता है, जान लीजिए बातों का बहुत प्रभाव पड़ता है। जैसे मैं आप लोगों से ऐसे बातें करती हूँ ना, तो मैं देखती हूँ कि वो पढ़ाई करता है, तो फिर ऐसे रुक के पेन अपना रोक के ना सुनता है मेरी बातों को, तो यानी कि उसको भी ना दिमाग में चीजें आती है कि motivation वाली बातें आती हैं। आप लोग भी अपने बच्चों से अच्छी बातें करिए, जो मैं आप लोगों को बताती हूँ आप लोग भी अपने बच्चों से हमेशा उनको कभी भी कमजोर मत बनने दीजिएगा, अपने मत बनिए। सबसे बड़ी बात है कि एक लीडर अगर आप हैं अपने, भाई किसी के लीडर हो या ना हो, अपने बच्चों के तो है ना, उनके तो गार्जियन आप ही हैं, तो आप हमेशा अपने आप को मजबूत बना के रखिए। अगर आप कमजोर पड़ेंगे तो वो निश्चित रूप से वही सीखेंगे। तो हमेशा ये हौसला दूसरों को देना ना कहीं ना कहीं अपने लिए फायदा, फायदेमंद बहुत ज्यादा होता है। हमेशा देखिए, मैं कह रही हूँ ना कि इस दुनिया में बस कहते हैं ना गधों की तरह मेहनत करना ही सब कुछ नहीं होता है। एक कहते हैं ना कि ट्रिक से मेहनत करेंगे, समझदारी से स्मार्ट वर्क करेंगे, वो चीज़ होना चाहिए। सोच, हर चीज़ पर फोकस करिए, आपकी ज़िंदगी बड़ी अनमोल है। भगवान को भी समय दीजिए, अपने आप को भी समय दीजिए, और बस जानते समय किसको मत दीजिए, लोगों को समय मत दीजिए। बस यही एक समझदारी करिएगा कि लोगों, दूसरों के चक्कर में ना अपना समय बर्बाद मत करिए। सारा फोकस अपने ऊपर, ईश्वर जो कहना है ईश्वर से करिए। ईश्वर को थोड़ा सा समय दीजिए ना, पाँच दस मिनट, जिसने आपको ये जीवन दिया, ये सब कुछ दिया, करिए ना। देखिए कैसे नहीं सारी चीजें बनती हैं, करिए। और अपने जो बुजुर्ग कोई भी मिले उनका करिए, ठीक है, जो ना जानवरों को करिए। ये ऐसे लोग हैं जो आपके प्रति ईमानदार होंगे, लेकिन भैया ये समाज के लोग ना बहुत दूरी, और खास करके निगेटिव लोगों से, अच्छे लोग हैं तो तब भी चलता है, पॉजिटिव बातें करें तब भी चलता है, निगेटिव लोग से एकदम कोई भैया मोह माया नहीं। तुम मेरे बारे में जो सोचो, गाली दो, जो करो, भैया तुम मेरे दूर रहो, हाथ जोड़ते हैं, तुम मेरी जिंदगी से दूर रहो, ऐसा सोच के हाथ जोड़िए, अपने जीवन में खुश रहिए, अकेले एकदम मस्त रहना सीखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मेरे पास बहुत सारी बातें होती हैं आप लोगों से करने के लिए। मैं अपने पुराने दिनों में चली जाती हूँ तो वहां से खींच खींच के चीजें आप लोगों के सामने रखने लगती हूँ जब बातें करने लगती हूँ आप लोगों से। लेकिन हाँ, वीडियो लंबी हो जाती है तो आप लोगों को भी पढ़ना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भाई चैनल सब्सक्राइब करवाइए। एक दिन मेरे सब्सक्राइबर ने कहा था दीदी आपका सब्सक्राइबर रुक गए हैं क्या, तो हाँ मुझे भी ऐसा लग रहा है कि स्लो हो गए हैं, थोड़ा सा आप लोग करवाइए, एक लाख जल्दी से कंप्लीट हो जाए। प्ले, सिल्वर प्ले बटन होता है ना कुछ, जरा मैं भी तो देखूं कैसा होता है, अच्छा लगेगा, आप लोग को भी अच्छा लगेगा, ये लगेगा ना कि मैंने किया है। देखिए मैं इसी की भूखी हूँ, मुझे आ, मैंने किया है, किसी की बदौलत नहीं, मैंने किया है। वही चीज आप लोग भी, मैं अपने बदौलत करना सीखिए कोई भी चीज, और आप लोग नहीं रहेंगे तो कोई चीज संभव नहीं है। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर करिएगा। कमेंट आप लोग करते हैं, मैं सबके कमेंट्स देखती हूँ और अपना बताने का प्रयास करती हूँ जो भी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।